हेलो यूपीएससी एस्पिरेंट, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग एक महत्वपूर्ण संस्था के बारे में बात करने वाले हैं जो पिछले एक दो साल में लगातार खबरों में रही है, तो हो सकता है UPSC 2023 में एक क्वेश्चन यहाँ से पूछ ले। देखिए, FATF financial action task force का जो गठन किया गया वो गठन किया गया पेरिस में। पेरिस में जी सेवन की मीटिंग थी, उसी मीटिंग के तहत इसको बनाया गया। और कब बनाया गया? 1998 में। ध्यान रखिएगा, शुरुआत में जब ये बनी तो इसका सिर्फ एक ही मोटिव था और वो था मनी लॉन्ड्रिंग, मतलब जो देश मनी लॉन्ड्रिंग में सम्मिलित है उसके ऊपर निगरानी रखना। लेकिन जब 1911 का हमला होता है टेररिस्ट का, जिसे हम लोग जानते हैं ओसामा बिन लादेन द्वारा अमेरिका में, तब अमेरिका ने एक चीज़ इसमें और ऐड करा दी और वो था आतंकवादी फंडिंग। मतलब एक तरह से देखा जाए जो टेररिस्ट फंडिंग है उसको भी ऐड करा दिया गया। तब से fatf दो बातों पे लेके देशों पे निगरानी रखती है। वो पहली है मनी लॉन्ड्रिंग और दूसरी है जिसे हम लोग कहते हैं क्या, टेररिस्ट फाइनेंसिंग। ठीक है, दो बातें ध्यान रखिएगा। अगर आगे की बात करें, कुल मिला के उनतालीस सदस्य हैं, 39 सदस्य हैं जो दुनिया के सभी हिस्सों में सबसे प्रमुख वित्तीय केंद्रों का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है कि कुल मिला के 39 मेंबर्स हैं fatf के। इन 39 मेंबर्स के साथ साथ दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन भी हैं, पहला है यूरोपियन कमीशन और दूसरा है the Gulf of Cooperation Council. ठीक है, तो ये दो बातें ध्यान रखना है। 39 मेंबर्स के साथ दो क्षेत्रीय संगठन भी इसके सदस्य हैं। भारत की बात करें तो भारत 2006 में, मतलब 2006 में पर्यवेक्षक के दर्जे के साथ शामिल हुआ। देखिए, ऑब्जर्वर वो होता है जो क्या करता है कि वहाँ पे मीटिंग में हिस्सा लेता है लेकिन मीटिंग में वोट नहीं कर पाता है। लेकिन भारत 2010 में पूरी तरह से उसका मेंबर बन गया, एक तरह से फुल प्रूफ मेंबर बन गया और अब ये भारत क्या कर सकता है, वहाँ पे वोटिंग भी कर सकता है। आगे की बात करें तो fatf क्षेत्रीय भागीदार एशिया पैसिफिक ग्रुप और यूरोपियन ग्रुप जो है उसका भी सदस्य है। इस बात को बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि किसी ऐसा ऑप्शन बनाए कि इंडिया fatf का तो सदस्य है लेकिन एशिया पैसिफिक ग्रुप का सदस्य नहीं है या यूरोपियन ग्रुप का सदस्य नहीं है, तो आप कहेंगे नहीं ऐसा नहीं है, भारत इसका भी मेंबर है। आगे बात करें, इंडोनेशिया fatf का मा-, एकमात्र पर्यवेक्षक देश है जिसे कभी भारत हुआ करता था, वैसे आज ये है, आगे चल के उम्मीद है ये भी मेंबर बन जाएगा। आगे बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑब्जर्वर के रूप में वहाँ पे काम करती हैं। क्यों? क्योंकि ये सभी संस्थाएं कहीं ना कहीं मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिस्ट, इन सबसे जुड़ी हुई हैं और ये जो संस्थाएं हैं ये पूरे विश्व में पैसे के लेन देन से संबंधित है। जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक जो कि ब्रिक्स का बैंक है, IMF International Monetary Fund, International Organisation for Security Commission, Interpol. अब देखिए इंटरपोल क्या है, एक तरह की पुलिस है ना जो पूरे विश्व में गुप्त रूप से कार्य करती है। इन्हीं सब चीज़ों पे तो ये देखते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग हुआ, जो टेररिस्ट फाइनेंस है, ये लोग ये देखते हैं। आगे Organisation for Economic Cooperation and Development, United Nation Office on Drug and Crime, United Nation Centre terrorist sorry Terrorism Committee Executive Director, World Bank और वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन। इतनी सारी संस्थाएं जो होती हैं वो क्या करती हैं, जब भी fatf की मीटिंग होती है वहाँ रहती हैं और fatf में जो भी निर्णय लिया जाता है उसी हिसाब से ये लोग भी क्या करते हैं, उस देश के ऊपर अपना एक्शन लेना शुरू कर देते हैं। ठीक है, इसलिए काफ़ी खतरनाक संस्था मानी जाती है fatf, जो पूरे विश्व में आपकी क्या कहते हैं ना, लंका लगा सकती है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग fatf के बारे में। इसमें दो लिस्ट है, एक ग्रे लिस्ट है इनका, एक ब्लैक लिस्ट है। अगर बात करें तो इनकी एक प्लेनेटरी ऑफिसर्स की मीटिंग होती है, उसमें कुल मिला के एक वर्ष में तीन बार, त्रिवार्षिक मतलब फरवरी में, जून में और अक्टूबर में इनकी जो मीटिंग होती है उस पर मूल्यांकन होता है और जायजा लिया जाता है कि कौन से देश पे क्या क्या घटनाएं घटी हैं। तो the FATF plenary meets triannually in February, June and October to take stock of mutual evaluation reports, जिसे एम ई आर एस कहते हैं, ऑफ the countries it's reviews. ठीक है, अगर आगे की बात करें, ग्रे लिस्ट की बात करें तो ग्रे लिस्ट में वे देश शामिल होते हैं जो टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग का समर्थन करने के लिए सुरक्षित आश्रय माना जाता है। उनको ये माना जाता है कि टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग में समर्थन कर रहे हैं और ये आश्रय दे रहे हैं, उस देश को ग्रे लिस्ट में रखा जाता है। जैसे पाकिस्तान अभी तक चार बार ग्रे लिस्ट में आ चुका है। आगे की बात करें ब्लैक लिस्ट, ब्लैक लिस्ट में गैर सरकारी क्षेत्र या क्षेत्र शामिल हैं जो आतंकी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग गतिविधियों में समर्थन करते हैं। मतलब पूरी तरह से पता चल जाए कि आप पूरी तरह से सम्मिलित हैं और आपको कई बार चेतावनी देने के बाद भी आप नहीं रुक रहे हैं तो आपको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। आगे की बात करें तो अब तक ईरान, उत्तर कोरिया और म्यांमार तीन देश ब्लैक लिस्टेड किए गए हैं। कौन कौन? Iran, North Korea and Myanmar. Pakistan black listed नहीं है, बल्कि ग्रे लिस्टेड भी नहीं है, अब उसको ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। तो इतनी बातें fatf के बारे में जरूर ध्यान रखिएगा। फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक।